Hello friends, tax filing school के इस वीडियो में आपका स्वागा तो दोस्तो पिछले वीडियो में हमने देखा था कि किस तरीके से ITR 3 हम भर सकते हैं, commission income के लिए, brokerage के लिए, service provide करते हो या आप freelancing करते हो, detailed final account हमने बनाया हुआ था और उसको ITR में भरने का demo हमने दिखाया हुआ था, ITR के साथ अ अगर आप ITR में no account case choose करने वाले हैं, तो भी मत करिएगा, बहुत सारे notices आ रहे हैं पिछले 2 सालों से, यहाँ पर जो process में आपको बताने वाला हूँ, उसमें भी बहुत कम detail भरना पड़ेगा, और बहुत ही कम समय में आप ITR 3 फाइल कर लोगे, ठीक है, सबसे पहले तो final account की base पर हम ITR फाइल कर देंगे, बहुत ही आसान है, आपको इस तरीके से format दिखाई देगा, यहाँ पर आपको profit and loss दिखाई देगा, आपको इस side में अपना income दिखाना है, और इस side में अपना expenses दिखाना है, ठीक है, सबसे पहले income दिखा देते हैं, income में आपको commission मिला होग LIC से या दूसरे किसी भी financial institution से, या brokerage आपको मिला होगा, तो पूरे साल भर का commission या brokerage आप यहाँ पर दिखा दीजिए, दूसरा कोई भी income होगा, तो वो भी आप दिखा सकते हो, उसके पर debit side में आएंगे, यहाँ पर आप अपना expenses दिखा सकते हो, अगर आप नहीं दिखान चाहते हो, तो आप छोड़ भी सकते हो, लेकिन मैं तो suggest करूंगा जो common expenses होते हैं, जैसे कि traveling के, telephone के, tea coffee expenses, advertisement के, यह सवाब जरूर दिखा दो, क्यूंकि इसका फायदा आपको मिलता है, आपका income कम हो जाता है, तो TDS refund पूरा का पूरा आ जाएगा, हमने कुछ basic expenses यहाँ पर द capital account क्या है, capital account आपको balance sheet में भरना पड़ता है, सबसे पहले balance brought down यहाँ पर आपको inter करना है, मतलब एक April के आसपास business चलाने के लिए आपके पास कितना capital था, बहुत आसान तरीका कि आपके पास कितना cash balance था, और bank में कितना balance था, उसके हिसाब से आप capital जान सकते हो, उसके अला का, वो हम यहाँ पर दिखा देंगे, ध्यान देना round figure हम ले रहे हैं, क्योंकि demo बना रहे हो सकता आपकी case में round figure ना हो, ठीक है, अब credit side तो हमने भर दिया capital का, अब debit side में हमें drawing दिखाने है, drawing का मतलब होता है, personal expenses के लिए आपने business से कितना पैसा निकाला हुआ है, घर खर्च के लिए कितना पैसा निकाला हुआ है, उसके साथ tuition fees बच्चों का pay करते हो, या दूसरा कोई भी payment करते हो, जो कि business से related नहीं है, तो आप यहाँ पर दिखा सकते हो, हमने demo के लिए यहाँ पर 2-3 item ही रखा हुआ है, लेकिन आप इसको change भी कर सकते हो, ठीक है, तो जो भी total capital थ cash है, bank में है, या आपने loan दिया हुआ है, किसी को investment किया हुआ है, आपको यहाँ पर bifurcate कर देना है, बहुत ही आसान है, हमारे case में तो bank और cash ही है, आपकी case में जो होगा आप यहाँ पर दिखा सकते हो, ठीक है, ध्यान देना का detail में final account बनाना है, तो उसका video भी already हमने बना आया हुआ है, link आपको नीचे description में मिल जाएगा, एक बात का ध्यान देना है, capital का जो भी value है, उतना ही value का assets भी आपके पास होना चाहिए, दोनों match हो जाना चाहिए, आकरी में ठीक है, हमने यहाँ पर एक छोटा सा और काम चला हूँ final account बना दिया हुआ है, इसकी मदद से अब हम ITR form भरेंगे, कैसे भरना है, जल्दी से वो भी देख लेते हैं, income tax की website पर जाना है, जल्दी से login कर लेते हैं, login करने के बाद जल्दी से हम ITR 3 open करेंगे, अब इस तरीके से schedule summary का page आ जाएगा, जो जो important tab है, मैं आपको बता देता हूँ, बाकि जो basic है, वो already हमने cover किय अगर आपको नहीं पता है, तो detail video देख लिजेगा, link आपको नीचे description मिल जागा, लेकिन ये सब basic चीजे हैं, सबको पता ही होता है, सबसे पहले nature of business का tab select कर लेना है, यहाँ पर add details का option आजाएगा, click करिएगा, और यहाँ पर आपको business का code select करना है, trade name, मतलब business का कुछ नाम ह इस पर click कर देंगे, यहाँ पर BS का मतलब balance sheet होता है, अब balance sheet में देखे source of fund है और application of fund है, no account case आपको choose नहीं करना है, मैं आपको सरल तरीका बता रहा हूँ, source of fund में add details पर click करिए, अब यहाँ पर पूछा जा रहा है, proprietor का fund, proprietors capital का यह जो box है, इसमें आपको amount enter करना है, कौन स capital इंटर करने के बाद आपको नीचे जाना है, यहाँ पर add का button है, इस पर click कर देना है, source of fund में यहाँ पर amount आ गया है, उसके बाद application of fund में जाना है, यहाँ पर add details पर click करना है, application of fund में इस तरीके से page आ जाएगा, assets, investment वगएरा है तो detail वाला वीडियो देखीगा, ठीक है, फि उसके बाद bank balance जितना है, वो भी enter कर देंगे, और enter करने के बाद नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको मिल जाता है, add का button क्लिक कर देंगे, add करते हैं, source of fund में amount दिखाई दे रहा है, application of fund में भी amount दिखाई दे रहा है, जो कि बिल्कुल same है, और same होना भी चाहिए, एक का button है, इस पर click कर दीजिए, pop up message आएगा, ok पर click कर दीजिए, फिर से summary वाले page पर हम आजाएंगे, balance sheet तो हमने भर दिया, अब जाना है आपको profit and loss account में, profit and loss का page आजाएगा, credit to P&L account, add details पर click करेंगे, अब यहाँ पर आपको सारा income दिखा देना है, जो आपने अभी बनाया ह profit and loss में जाएंगे, तो credit side में हमने दो income दिखाया हुआ था, दोनों आप यहाँ पर इंटर कर दीजिए, हमारे case में commission है, तो commission हम इंटर कर देंगे, इस तरीके से, उसके अलावा misleadingous receipt भी है, तो उसके लिए हम नीचे जाएंगे, और यहाँ पर any other income में इंटर कर देंगे, brokerage वगरा का income भी आप यहाँ पर दिखा सकते हो, तो आपके पास जो भी income है, यहाँ पर बहुत सारे options दिये गए हैं, अगर option नहीं दिया गया है, तो नीचे any other में इंटर करने के बाद आपको नीचे जाना है, यहाँ पर add का button है, इस पर click कर देना है, तो income हमारा अब हमें यह यहाँ पर दिखाई दे रहा है, नीचे आएंगे debit to profit and loss account, अगर आपने final account में expenses दिखाया हुआ था, तो उसको अब हमें यहाँ पर enter करना पड़ेगा, अगर आपने final account में नहीं बनाया हुआ है, तो इसको आप छोड़ सकते हैं, हमारे case में 3-4 expenses हैं, तो आप details पर click करेंगे और उसके बाद इस तरीके से page आजागा, बहुत सारे expenses आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, आप check कर लिजे आपके लिए कौन से expenses applicable हैं, ठीक है, हमारे case में हमने 4 expenses दिखाये थे, traveling का, telephone का, tea coffee का और advertisement, तो जल्दी जल्दी हम enter कर देते हैं, tea coffee expenses को हम hospitality में दिखा देंगे, advertisement यहाँ पर है, बहुत सारे expenses नहीं दिखाई दे रहे हैं, तो चिंता की कोई बात नहीं, दो page है, यह पहला page है, continue पर click करेंगे, दूसरा page आजाएगा, ठीक है, यहाँ पर भी आप देख लिजिएगा, traveling expenses हमारे case में है, उसके बाद telephone expenses भी है, तो हमने इतने सारे expenses दिखा दि वीडियो देखेगा, उसमें इन सब चीजों के बारे में हमने detail में बात किया हुआ है, फिर नीचे आएंगे, और यहाँ पर add का button है, इस पर click कर देंगे, अब इस तरीके से page आजाएगा, credit side में income दिखाई दे रहा है, फिर यहाँ पर expenses दिखाई दे रहा है, और यहाँ पर इसको open करके, फिर आप नीचे जो confirm का button होगा, उस पर click कर दीजिएगा, तो वो save हो जाएगा automatically, तो profit and loss account balance sheet हमने भर दिया हुआ है, उसके बाद कुछ दूसरे भी expenses हैं, जैसे कि हमारे case में interest हमें receive हुआ है, 800 का saving bank खाते से, तो उसको other source में दिखा देंगे, summary में schedule other source में interest, यहाँ पर amount enter कर देंगे, enter करने के बाद नीचे add का button है, उस पर click कर देना है, यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान देना है, कभी कभी आपको other source में आपके commission का income दिखाई देता है, यह freelancing का income दिखाई देता है, क्योंकि बहुत बाद 26 AS से directly यहाँ पर import हो जाता है, तो यहाँ से आपको delete कर देना है, क्योंकि business income में already आपने दिखा दिया हुआ है, और उसके बाद इस तरीके से page आजाएगा, नीचे जाना है, confirm का button है, click कर दीजेगा, उसके बाद अगर कोई deduction है, तो उसको भी आप deduction वाले page में दिखा दीजेगा, ठीक है, हमारे case में section 80C का deduction है, तो ज कर देना है, अब deduction इंटर करने के बाद जो दुसरा important schedule आता है, वो है tax paid का, आपको अपना TDS चेक कर लेना है, सही से update हुआ है, या नहीं हुआ है, click कर देंगे tax paid पर, tax paid वाले page पर जब जाओगे, तो आपका जो income होगा, उस पर जो TDS deduct होगा, यहाँ पर दिखाई देगा, salary होगा, तो यहाँ पर दिखाई देगा, salary के लावा दुसरा आपका TDS यहाँ पर दिखाई देता है, यहाँ पर आपको चेक कर लेना है, यहाँ पर आपको चेक कर लेना है, कि आपका TDS अपडेट हो गया है, या नहीं ठीक है, उसके बाद दुसरा भी कोई payment होगा, तो आप चेक आउट कर लीजेगा नीचे confirm का बटन इस पर क्लिक कर देना है तो इस तरीके से आप ITR में balance sheet भर सकते हो profit and loss account भर सकते हो बहुत ही आसानी से उसके अलवा other source का भी भर सकते हो deduction भी भर सकते हो tax paid भी भर सकते हो TDS का detail ठीक है सारा detail भरने के बाद नीचे schedule part B TTI है इस पर आप सबको पता ही होगा क्योंकि last year के जैसे ही same है लेकिन फिर भी मैं जल्दी से आपको बता देता हूं part B TTI के page में सारा computation चेक कर लेना है और refund का amount भी एक बार cross verify कर लेना है नीचे आएंगे यहाँ पर financial assets outside India या signing authority outside India तो उससे related सवाल पूछा गया है no पर click कर देंगे अब नीच आपको check out कर लेना जो आपने भरा हुआ था उसके बाद नीचे जाएंगे proceed to validation का बटन है इस पर आपको click कर देना है अब इस तरीके से आपको screen आ जाएगा यहाँ पर लिखा गया कि validation successfully हो गया कोई भी error नहीं है अब नीचे proceed to verification का page इस पर आपको click कर देना है अब इस तरीक option हम choose करेंगे अधार OTP का और फिर नीचे continue का button इस पर click करेंगे अब इस तरीके से pop-up message आ गया है यहाँ पर हम I agree पर click करेंगे और generate अधार OTP वाले button पर click करेंगे अधार OTP sent हो गया है अधार registered mobile number पर जो OTP आया होगा जल्दी से आप यहाँ पर enter कर दीजेगा और फिर validate पर click कर देना है अब confirmation हमसे पूछा जा रहे हैं कि क्या आप submit करना चाहते हैं तो यहाँ हम submit करना चाहते हैं submit पर click कर देंगे और submit पर click करते हैं हमारा income tax return file हो गया है mobile number email ID पर हमारे confirmation भेज दिया गया है नीचे download return का button है इस पर click करके आप ITR का copy download कर सकते हो तो इस तरीके से आप ब लिए वीडियो में तब तक आप हसते रहें मुस्कुराते रहें धन्यवाद